तो दोस्तों, भारतीय मौसम विभाग ने देश के तमाम राज्यों में 30 जुलाई से 2 अगस्त तक अच्छी बारिश की संभावना व्यक्त की है। इसलिए आप भी अपने ज़िले का मौसम पूर्वानुमान जानना चाहते हो तो इस मौसम समाचार के वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही यह मौसम खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि अन्य लोगों तक भी यह खबर पहुँच जाए। तो मौसम विभाग का कहना है कि एक कम दबाव का क्षेत्र बनने के कारण झारखंड, छत्तीसगढ़ और बिहार जैसे राज्यों में भारी बारिश की संभावना है, जिसके चलते कई हिस्सों में बाढ़ जैसी स्थितियाँ भी बन सकती हैं। इसी कम दबाव के क्षेत्र के कारण पश्चिम बंगाल के कई इलाकों में बारिश हुई है और अब इसका प्रभाव दूसरे राज्यों में भी देखने को मिलेगा। दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और पंजाब जैसे राज्यों में भी बादल जमकर बरसेंगे। मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब और हरियाणा में शुक्रवार को भी बारिश का दौर जारी रहेगा। वहीं अगले पाँच दिन उत्तर प्रदेश में बारिश की संभावना है। कुछ इलाकों में भारी बारिश भी होगी। मौसम विभाग ने बताया है कि 31 जुलाई तक ओडिशा, गंगीय पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार में भारी बारिश की संभावना है। वहीं 2 अगस्त तक पूर्वी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बारिश की गतिविधियाँ जारी रहेगी। मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी राजस्थान और पश्चिमी मध्य प्रदेश में 2 अगस्त तक व्यापक वर्षा होने की संभावना है। इन इलाकों में 30 जुलाई से बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। वहीं निम्न दबाव के कारण बिहार और झारखंड के एक बड़े हिस्से में जोरदार बारिश होने की संभावना है। इस वजह से इन इलाकों में जल जमाव और बाढ़ की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। सबसे पहले राजस्थान की बात कर लेते हैं और राजस्थान के सभी जिलों में कैसा रहेगा शुक्रवार और शनिवार को मौसम आपको बता देगी। अगले चार दिन पूरे प्रदेश में मानसून सक्रिय रहेगा। तटीय बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल कम दबाव का क्षेत्र बना होने से चक्रवाती परिसंचरण ऊपरी क्षोभ मंडल स्तर तक बना हुआ है। यह अगले 48 घंटे पश्चिम बंगाल, झारखंड एवं बिहार होते हुए पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ेगा, जिसके प्रभाव से प्रदेश में आगामी दिनों में मानसून सक्रिय होने और आगामी 24 घंटों में बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होने की संभावना मौसम विभाग ने जाहिर की है। मौसम विभाग के मुताबिक 30 जुलाई से 2 अगस्त तक पूर्वी राजस्थान के लगभग सभी स्थानों, जबकि पश्चिमी राजस्थान में अधिकांश स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। इस दौरान कहीं कहीं भारी से अति भारी बरसात होने और पूर्वी राजस्थान में एक दो स्थानों पर अत्यंत भारी बरसात होने की संभावना है। शुक्रवार को तीन जिलों में अजमेर, सीकर और नागौर में रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि इस दौरान निचले स्थानों पर जल भराव हो सकता है। खड़ी फसलों को भी अधिक बरसात से नुकसान होने का अनुमान है।
जयपुर स्थित मौसम केंद्र का कहना है कि 30 जुलाई को प्रदेश के अजमेर, सीकर और नागौर में अति भारी बारिश को लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं झुंझुनू, जयपुर, टोंक, भीलवाड़ा, कोटा, बारा, झालावाड़ और चूरू में भारी बरसात को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है, जबकि दौसा, अलवर, बूंदी, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर और राजसमंद में एक या दो स्थानों पर भारी बरसात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसी प्रकार 31 जुलाई को अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, बूंदी, कोटा, झालावाड़, बारा, जयपुर, झुंझुनू, सीकर, नागौर, चूरू, पाली में ऑरेंज अलर्ट है तो दूसरी ओर अलवर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, बारा, सीकर, जयपुर, सवाई माधोपुर, बूंदी, कोटा, जोधपुर, बीकानेर में येलो अलर्ट जारी हुआ है। अब एक अगस्त की बात करें तो बूंदी, सवाई माधोपुर, बारा, भीलवाड़ा, राजसमंद, उदयपुर, सिरोही, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, टोंक, कोटा, झालावाड़, जालोर में ऑरेंज अलर्ट है और अजमेर, नागौर, पाली में येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं 2 अगस्त को अजमेर, अलवर, भरतपुर, भीलवाड़ा, नागौर में भारी बरसात को लेकर ऑरेंज अलर्ट है और झुंझुनू, सीकर, जयपुर, दौसा, राजसमंद, उदयपुर, जोधपुर, चूरू, बीकानेर के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। आगे दोस्तों उत्तर प्रदेश की बात करें तो यूपी में सक्रिय मानसून की वजह से झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग के आंकड़ों के मुताबिक पूरे यूपी में बीते 24 घंटों में सबसे अधिक 24 सेंटीमीटर बारिश प्रतापगढ़ के कुंडा में रिकॉर्ड की गई है। इसके बाद इटावा में 16, मुरादाबाद के कांठ में 14 सेंटीमीटर बारिश आंकड़ों में दर्ज की है। मौसम विभाग ने आने वाले दो दिन तक उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों में भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। विभाग ने 30 और 31 जुलाई को यूपी के कई जिलों में लगातार भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। विभाग के मुताबिक 30 जुलाई को प्रदेश के आगरा, फिरोजाबाद, प्रयागराज, प्रतापगढ़, हमीरपुर, जालौन, कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, औरैया और आसपास के इलाकों में भारी बारिश होने का अनुमान है, जबकि महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, मथुरा, श्रावस्ती, बलरामपुर और आसपास के इलाकों में बहुत भारी बारिश हो सकती है। वहीं 31 जुलाई को प्रयागराज, चित्रकूट, संत रविदास नगर, वाराणसी, बहराइच, लखीमपुर खीरी, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, गोंडा, पीलीभीत और आसपास के इलाकों में भारी बारिश होने के आसार हैं, जबकि सोनभद्र और चंदौली तथा आसपास के इलाकों में कुछ हिस्सों में बहुत भारी बारिश हो सकती है। अब मध्य प्रदेश की बात करें तो भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने अगले 24 घंटे में मध्य प्रदेश के 15 जिलों में भारी बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की आशंका व्यक्त करते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। आईएमडी भोपाल कार्यालय की ओर से बताया गया कि मध्य प्रदेश के श्योपुर, मुरैना, भिंड, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर, दतिया, शिवपुरी, अनूपपुर, डिंडोरी, नीमच, मंदसौर, रतलाम, बालाघाट एवं मंडला जिलों में आगामी 24 घंटों में कहीं कहीं भारी वर्षा और गरज के साथ बिजली चमकने एवं गिरने की संभावना है। इसको लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा प्रदेश के जबलपुर, शहडोल, सागर एवं रीवा संभागों के जिलों में अधिकांश स्थानों पर और भोपाल, होशंगाबाद, उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर एवं चंबल संभागों के अनेक स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने के आसार हैं। उत्तराखंड की बात की जाए तो मौसम विभाग ने राज्य में 2 अगस्त तक बारिश का सिलसिला जारी रहने का अनुमान जताया है। शुक्रवार को उत्तरकाशी, देहरादून, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई है। इसे देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। शनिवार और रविवार के लिए देहरादून, नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में येलो अलर्ट जारी किया गया है। यहाँ भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह के अनुसार बारिश की संभावना को देखते हुए राज्य में संवेदनशील स्थानों पर भूस्खलन, चट्टान गिरने, सड़क मार्ग में मलबा आने से अवरुद्ध होने, नालों और नदियों में अति प्रवाह के कारण सावधानी बरतने की सलाह दी गई है। मैदानी क्षेत्रों के निचले इलाकों में जल भराव से परेशानी हो सकती है। अब दोस्तों अगर देश के अन्य हिस्सों की बात करें तो निजी पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर ने बताया है कि शुक्रवार को पंजाब, हरियाणा, उत्तर पूर्वी राजस्थान और उत्तरी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। दिल्ली, पश्चिमी राजस्थान, सौराष्ट्र और कच्छ, मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, केरल, तटीय आंध्र प्रदेश के बाकी पूर्वोत्तर भारत में हल्की बारिश संभव है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के कुछ हिस्सों, कोंकण और गोवा, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश, विदर्भ के कुछ हिस्सों, तटीय कर्नाटक, गुजरात क्षेत्र और तेलंगाना और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ताज़ा मौसम की जानकारी मिल जाए। धन्यवाद।